नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। विश्व कप में पाकिस्तान का भी एक मुकाबला बचा है, वो भी कह सकते हैं कि एक केवल औपचारिकता है। आयरलैंड के खिलाफ एक मुकाबला पाकिस्तान का बचा है, वरना पाकिस्तान की विश्व कप में बुरी हालत हुई है। अमेरिका से हार, केवल एक कनाडा से पाकिस्तान को जीत मिली है, वो भी छोटी टीम है। बाकी पाकिस्तानी टीम का उतना बेहतर प्रदर्शन नहीं रहा जितनी उम्मीद पाकिस्तानी टीम से की जा रही थी, या फिर जितने बड़बोलेपन की पाकिस्तानी टीम थी, बड़ी बड़ी बातें करती थी, पहाड़ों पर जाकर ट्रेनिंग कैंप लगा लिया, आर्मी के साथ ट्रेनिंग की, उस तरीके का प्रदर्शन ना तो पाकिस्तान के बल्लेबाज कर पाए ना गेंदबाज कर पाए। कप्तानी के तौर पर भी बाबर के ऊपर लगातार सवाल खड़े हो रहे हैं। लेकिन अब जब पाकिस्तान की बेइज्जती हो गई है, शर्मनाक हार मिली है, लगातार पाकिस्तानी फैंस जो हैं वो अपनी टीम को भर भर कर गालियां दे रहे हैं। पाकिस्तानी टीम का स्वागत अब कैसा होगा पाकिस्तान में जाकर, ये आप सभी को पता है। पाकिस्तान की हालत क्या होने वाली जैसे ही वो एयरपोर्ट पर उतरेंगे। अब पाकिस्तान की टीम की जो ये दुर्दशा है, इस दुर्दशा को देखकर पीसीबी भी एक्शन में आ गया। पीसीबी भी अब पाकिस्तान क्रिकेट टीम के इन खिलाड़ियों की जो बड़ी बड़ी बातें हैं और जो खेल को देखकर एक अलग तरीके से स्वागत करने वाला है। जैसे ही पाकिस्तान की टीम पाकिस्तान पहुंचेगी, एक अलग अंदाज में पाकिस्तान को एक गिफ्ट दिया जाने वाला है। तो गिफ्ट क्या है? गिफ्ट है कि पाकिस्तान की पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड टीम के ऊपर एक्शन लेने वाला है, और एक्शन भी ऐसा लेने वाला है कि भाई साहब रातों की नींद उड़ जाएगी, पाकिस्तान की टीम परेशान हो जाएंगे, क्योंकि करोड़ों का नुकसान है, करोड़ों का नुकसान है। अगर आप बल्ला नहीं चलाओगे, गेंद से विकेट नहीं चटका पाओगे, टीम को जिता नहीं पाओगे, तो भैया पाकिस्तानी टीम का साफ कहना है कि पैसा भी नहीं कमा पाओगे। सीधी सीधी सी बात है, अगर टीम को नहीं जिता पाओगे तो पैसा भी नहीं कमा पाओगे, सीधी सीधी सी बात है। अब खबर यह है कि पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं उनका साफ कहना है कि जो अनुबंध है, जो पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड का जो खिलाड़ियों का जो अनुबंध है खिलाड़ियों के लिए, उसकी समीक्षा होगी। अब समीक्षा क्या होगी कि पिछले कुछ सालों में पाकिस्तान के खिलाड़ियों की सैलरी बढ़ाई गई थी। खिलाड़ियों का प्रदर्शन देखते हुए पिछले, क्योंकि एक डेढ़ साल दो साल में पाकिस्तान खिलाड़ियों का कुछ प्रदर्शन अच्छा हुआ। दो हज़ार इक्कीस में टीम इंडिया को हरा दिया था, बड़ी वाहवाही लूटी थी पाकिस्तान के खिलाड़ियों ने। उसके बाद में पाकिस्तान के खिलाड़ियों की सैलरी भी बढ़ाई गई थी। लेकिन अब उस सैलरी की अनुबंध की समीक्षा होगी और समीक्षा के तौर पर पूर्व कुछ कुछ पूर्व खिलाड़ियों ने, कुछ अधिकारियों ने बोर्ड के अध्यक्ष को यह सलाह दी है कि पाकिस्तान के खिलाड़ियों के इस खराब प्रदर्शन की इनको सजा दी जाए और इनकी सैलरी में कटौती की जाए। अब जाहिर तौर पर अगर सैलरी में कटौती होगी तो बवंडर तो मचेगा, टीम में बवंडर मचेगा। और जो सैलरी में कटौती की खबर सामने आ रही है वो ये है कि कुछ सीनियर खिलाड़ियों के ऊपर गाज गिर सकते हैं। अब उन सीनियर खिलाड़ियों में आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कौन कौन हो सकते हैं। babar azam, शाहीन शाह अफरीदी, रिजवान, मोहम्मद आमिर, वहाब, मतलब इस तरीके की तमाम जो खिलाड़ी हैं वो चर्चा में चल रहे हैं जिनकी सैलरी कट सकती है, इनमें और भी नाम जुड़ सकते हैं। अब खबर यही है कि इस तरीके की जो चर्चा चलेगी पाकिस्तान के खिलाड़ियों की सैलरी कटेगी। अब पाकिस्तान के खिलाड़ियों को तो वैसे ही थोड़े से दाम मिलते हैं, उसमें भी अगर कटौती हो जाएगी तो हालांकि पाकिस्तान के खिलाड़ियों का फिर काम कैसे चलेगा, क्योंकि वैसे ही पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की बात कर लीजिए, खिलाड़ियों की बात कर लीजिए, वो पैसे के लिए वैसे ही दर दर भटकते हैं। अब पाकिस्तान के खिलाड़ियों की सैलरी भी कट जाएगी तो हालत जो है बद से बदतर होने वाली है पाकिस्तान के खिलाड़ियों की। वैसे ही बड़ी बड़ी बातें करते हैं, ना तो बल्ले से रन बनाते हैं, ना गेंद से विकेट चटकाते हैं, ना अपनी टीम को मैच जिता पाते हैं। अब भैया एक्शन होने वाला है। तो आपका इस खबर पर क्या मानना है? क्या आपको लगता है कि जितना खराब प्रदर्शन पाकिस्तान की टीम ने टी20 विश्व कप में किया है, बात चाहे कप्तानी के तौर पर कर लीजिए, बल्लेबाजी के तौर पर कर लीजिए, गेंदबाजी के तौर पर कर लीजिए, फील्डिंग के तौर पर भी कर लीजिए, क्योंकि कैच सबसे ज्यादा टपकाने वाली टीम पाकिस्तान की ही थी, सबसे ज्यादा कैच छोड़े हैं पाकिस्तान की टीम ने इस विश्व कप में। तो अगर इस तरीके का खेल दिखाओगे ना तो कैच लपक पाओगे, ना रन बना पाओगे, ना विकेट चटका पाओगे, तो भैया पैसे कैसे कमाओगे? तो क्या वास्तव में पाकिस्तानी टीम की सैलरी कटनी चाहिए? ये इसी लायक है। कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा और कौन कौन से खिलाड़ी की सैलरी सबसे पहले कटनी चाहिए ये भी बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा क्योंकि अपडेट मिलते रहेंगे। Thank you very much.